पिछले वीडियो में हमने देखा कई सारे टाइपस अफ लेंस के बारे में और ये जाना कि प्राइम और जूम लेंस किसी भी फोकल रेंज में हो सकता है इस वीडियो में हम देखेंगे जूम लेंस और प्राइम लेंस में क्या अंदर है उनके फायदे नुकसान और हमें कौन सा लेंस खरीदना चाहिए स्वागत दोस्त आप सभी का डिफिलियर.net चैनल में मेरा नाम है अनिल और आज हम डिसकस करेंगे जूम लेंस वर्सस प्रायम लेंस जूम लेंस में वैरियबल फोकल लेंग्द होता है आप एक प्रिदिफाइन रेंज तक फोकल लेंग्द चेंज कर सकते हैं जिससे आप सबजेट के नजदीक या दूर जा सकते हैं यानि different field of view अचीव कर सकते हैं इन lenses में zoom ring होते हैं और आपको physically move करने की ज़रुवत नहीं पड़ती है angle of view को adjust करने के लिए और zoom lens का primary advantage यही है कि एक particular subject का आप easily variety of composition और perspective अचीव कर सकते हैं आपको अलग-अलग lens बदलने की ज़रुवत नहीं है subject का perspective आप easily बदल सकते हो either by zooming out या subject के करीब जाकर zoom lenses almost हर focal range में available हैं traveling photographers जहां 4-5 अलग-अलग prime lenses carry करते हैं वहीं एक zoom lens ideal choice है क्योंकि आपको multiple focal range एक ही lens में मिल जाती है दो type के zoom lens होते हैं variable aperture zoom lens, constant aperture zoom lens variable aperture zoom lens में aperture vary करता है आप जैसे जैसे zoom करेंगे यानि focal length जैसे जैसे बढ़ता जाएगा aperture कम होता जाएगा zoom lenses में aperture का भी range दिया होता है जैसे की Canon 18-5 mm kit lens में minimum focal length यानि 18 mm पर f 3.5 aperture मिलता है और जैसे जैसे zoom करते हैं इसके maximum focal length 55 mm पर aperture नेरो हो जाता है f 5.6 तक यानि maximum focal length पर आपको wide aperture नहीं मिल पाता है और वहीं constant aperture zoom lens में aperture constant होता है throughout the focal length constant aperture zoom lens, variable aperture zoom lens के मुकाबले महंगे होते हैं price वाइस बात करूं तो zoom lens के price थोड़े complicated है ये depend करता है आपका lens क्या कर सकता है ये जरूरी नहीं है कि 18-135 mm lens महंगा होगा 24-70 mm से क्यूंकि इसका focal range ज्यादा है और ये ज्यादा zoom कर सकता है मगर ऐसा नहीं है lens का price कई सारे factors पर depend करता है like glass elements used, motor type, dispersion, maximum aperture etc for example, 18-135 mm lens को एक hobbyist के इस्तमाल के लिए बनाया है जहां कोई multiple lenses को carry करने नहीं चाहता वहीं 24-70 mm एक serious shooter के लिए बनाया है अब भले ही इसका focal range कम हो ये high quality premium lens है zoom lens के advantage है flexibility in focal length convenient होता है कोई भी shot लेने के लिए आपको subject को frame करने के लिए आगे पीछे move करने की ज़रूत नहीं zoom lens save space क्यूंकि ये बाकी के same focal range के lens को replace करता है इनका disadvantage ये बड़ा और heavy होता है ज्यादा optical elements और glass की वज़े से distortions और aberrations का risk होता है prime lens वो होता है जिनके focal length fixed होते हैं यानि अगर आपने 50 mm लिया तो आपको केवल 50 mm perspective ही मिलेगा इन lenses में zoom ring नहीं होता है आप केवल एक ही field of view अप्टेन कर पाते हैं और अगर आपको wide shot या close up shot लेना हो तो आपको physically subject के पास या दूर जाना होगा prime lenses अल्मोस्ट सभी प्रकार के photography में काम आते हैं lens manufacturers अलग-अलग focal length के prime lenses manufacture करते हैं जैसे की 16 mm, 24 mm, 35 mm, 50, 70, 100, 400, etc आपको अल्मोस्ट हर focal range के prime lenses मिल जाते हैं एक wide angle से telephoto तक अब सवाल है कि इनमें zoom ना होते हुए भी कई photographers prime lenses का इस्तमाल क्यों करते हैं सबसे बड़ा advantage prime lenses का यही होता है कि इनमें less moving parts की वज़े से wide aperture मिलता है और एक wide या large aperture के कई फायदे हैं आपका lens low light condition में बहतर perform करता है आप shallow depth of field अचीव कर सकते हैं जिसमें background blur और bokeh effect मिलता है जादा तर prime lenses में wide aperture होता है यानि बड़े opening की वज़े से ज्यादा light एंटर करती है जिससे आप shutter speed को fast कर सकते हैं ये भी एक वज़ा है कि इन्हें fast lens कहते हैं जिससे आपको sharp image मिलती है 3. Less moving parts और zooming ना होने की वज़े से ये size में छोटे होते हैं compare to zoom lens हाला कि ऐसा जरूरी नहीं है कि हर prime lens छोटे होते हैं पुछ के size बड़े भी होते हैं 4. कई photographers मानते हैं कि instead of एक ही जगा खड़े होके zoom in, zoom out करने के बज़ाए आप खुद physically move कीजे ये एक अच्छा तरीका होता है अलग-अलग composition को सीखने के लिए और आप एक बहतर angle को भी find out करते हैं So quality wise देखें तो prime lens superior है zoom lens से क्योंकि prime lens में जो glass इस्तमाल होता है वो काफी precise होता है और एक अच्छी quality और sharp image प्रोवाइड करता है उनके advantage है number one sharp image produce करता है क्योंकि single focal length के वज़े से कम optical elements और glass का इस्तमाल होता है number two wide aperture मिलता है जिससे low light में बहतर performance मिलती है और आपको ISO बढ़ाने की ज़रुवत नहीं होती number three mostly ये light weight और compact होता है number four mostly ये सस्ता होता है बट ये depend करता है lens to lens and number five good learning factors and helps in understanding compositions इसके disadvantage है lack of versatility and flexibility I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा current market में popularity के हिसाब से कुछ recommender lenses के links मैंने description में दिये है आप उन्हें परक हिये और चाहें तो purchase कर सकते हैं अपने next वीडियो पे हम discuss करेंगे lenses पे जो number और letters होता है उनका मतलब क्या होता है इस चैनल को subscribe करना मत भूले और bell icon जरूर दबाएं ताकि मैं जो भी नए वीडियो अप्लोड करो उसका notification आपको मिल जाए धन्यवाद आपका अपना कीमती समय देने का फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ बाई बाई, take care